जब ऐसी गर्मा गरम, खुश्बू दाल, दाल फ्राई इस ट्रिक से आप घर में बनाएंगे तो रेस्टरेंट होटल तो भूली जाएंगे डाल तो हर घर में बनाए जाती है लेकिन जब भी हम बाहर खाना खाने जाते हैं डाबे पर या रेस्टरेंट पर तो डाल फ्राई ओडर जरूर करते हैं क्योंकि डाल फ्राई का वो जो टेस्ट होता है न वो कभी घर पर नहीं आपाता आज खोलने वाली हूँ वो सीक्रेट राज होटेल और रेस्टरेंट वाली डाल फ्राई तड़का का कि जिसके बाद आप होटेल रेस्टरेंट धाबा सब भूल जाएंगे डाल फ्राई तो इस तरह बनाकर हमेशा घर में खाएंगे वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंट्स आप सभी लोगों से निवेदन है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हों तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर और आपके अपने चैनल कुग विद पारुल को सब्सक्राइब करना ना भूले रेस्टरेंट धाबा स्ट जब हम डाल फ्राई बनाते हैं सिर्फ अरहर दाल से तो आपने अकसर देखा होगा ज्यादा सिटीली तो डाल घुट जाती है या फिर कम सिटीली तो दाल खड़ी खड़ी रहती है बहुत जादा पानी उपर आ जाता है वो देते हैं थोड़ी सी मुंग डाल कर उसमें में हम अरहर की डाल और मुंग डाल दोनों डाल करके तालों पर होती है बहुत सारी डर्स्ट कैमिकल भी लगाया जाता है स्टोर करने के लिए और साथ की साथ पॉलिश भी होती है तो इसलिए बढ़िया से तीन बार अच्छे से धूले और इस पानी को फेक दें जिससे की स 20-25 मिनट हो गए है और यह देखिए डाल बिल्कुल बढ़िया से फूल गई है तो यह सारा पानी इसका निकाल देंगे अब आप गैस पर चणाए एक कोकर कोकर में हम अपनी सारी भीगी हुई डाल को डाल देंगे अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा पानी बस इतना भ एक छोटी चम्मच नमक, एक चोठाई चोटी चमच हल्दी अब यहाँ जाएगी वो सीक्रेट चीज जो धावे डालों में जरूर डाली जाती है और वो है तेश पत्ता तो यहां में डाल रहे हैं हो दो तेश पत्ता साथी में डालेंगे एक हरी इलाइची और दो लोंग आप बस इसे डाल कर देखिएगा, इसी जरा सी चीज से आप समझ पाएंगे घर की बनी डाल और बजार की डाल फ्राई में कैसे अंतर आता है, ये सब चीजे डाल में जबरदस्ट फ्लेवर को इनहेंस करती है, खाने में डाल दुगनी टिस्टी हो जाती है, अब हम कुकर पे लगाएंगे लिड, लेकिन लगाने से पहले इसमें आप डाल दीजी एक छोटी चमबच घी और थोड़ो सा धीना इस धक्कन की इस जगा पर आप लगा दीजे, इससे क्या होगा, डाल का पानी बाहर नहीं निकलेगा विसलाते वक्त, चाहें तो ओयल भी यूज कर सकते है तो चलिए बस इस पर लगाते हैं लेड और लेड लगाकर मीडियम फ्लेम पर सिर्फ हमें लेनी होगी डेड़ सीटी, एक सीटी पूरी और बस दूसरी सीटी हलकी सी आते ही बंद कर देंगे गेस को, और पूरी तरह से जब प्रेशर निकल जाएगा तभी हम लिड़ को हट पर्फेक्ट याप देख सकते हैं कि डाल हमारी बिल्कुल भी जादा गली नहीं है दाना अभी भी दिख रहा है पर सौफ्ट भी हो गया है ऐसा नहीं है कि डाल नहीं पकी बस इस बात का हमें बहुत खायल रखना है एक बड़िया दाल फ्राई बनाने के लिए डाल अगर इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच घी डाल वगरा घी से बहुत यादा स्वाजिस लगती है आप चाहे तो पूरी तरह से ओयल में भी बना सकते हैं साथी यहापर मैं डाल रहे हूं इसमें एक छोटी चम्मच ओयल ऐसा करने से घी एक तो जलेगा नहीं और डाल में बढ़िया शाइन भी आएगी सारी वो सीक्रेट टिप्स आपको बता रहे हैं जैसे आप बाहर दाल फ्राई खाते हैं घी के गरम होते ही इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा डाल वगरा में जीरा थोड़ा बढ़िया से डलता है उसी का में फ्लेवर होता है साथ यहां पर हम डालेंगे एक छोटी चम्मच साबोत दर्दरा कोटावद धनिया इसका फ्लेवर डाल में जबरदस्ता हैगा आप डाल कर देखिएगा एक छोटा ही चोटी चम्मच जाएगी ही जोकि डाइजेशन में भी फायदा करती है दाल वगरा में बढ़िया लगती है और अब यहां पर डालेंगे दो सूखी लाल मेर्ज बढ़िया सी खुश्मू आ रही है इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे दो प्याज तो यहां पर प्याज को मैंने इस तरह से चौप कर लिया है सारी प्याज यहां पर डाल कर फ्लेम को तरंती हाई कर देंगे हाई फ्ल से चलाते जरूर रहेंगे जिससे की जो प्याज है वो सत्रफ से समान मुनेगी और प्याज में एक जैसा कलर आएगा छोटी सी चीज़े करके देखिएगा बहुत फरक पड़ता है खाने में यह देखिए आप देख सते हैं कि प्याज हलकी सी भुन गई है हलका गुराभीपन आ गया है तो बस इसी स्टेज पर इसमें जाएगा दस पंदरा कली लेसुन की इस तरह से चॉप करके मैंने ली है यहीं पर इसको डाल देंगे लेसन थोड़ा बढ़िया लगता है दाल में अच्छा फ्लेवर देता है और साथ ही आपर मिसमें डालेंगे दो से तीन हरीमिर बारी कटी हुई और एक इंच अधरक का टुकड़ा इस तरह से चॉप करके अब यहीं पर लेसन हरीमिर्च अधरक को बढ़िया से थोड़ी देर पका लेंगे जिससे इनका कच्छपन निकल जाए इसलिए मैंने प्याच को पहले जादा नहीं भूनाता क्योंकि अभी प्य कोगी बिलकुल होटैल रेस्टोरेंट जैसी होगी तो यहां पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडरो लिया है यह रंग अच्छा देती है और इसमें मिर्च कम होती है आप ज़्यादा पसंद करें मिर्च तो थुड़ सी जादा भी डाल सकते हैं अच्छे से करेंगे जिनको मैंने डफली चौप कर लिया है तो टमातर भी यही ढाल देंगे अब तामातर डालेंगे तो साथ में डालेंगे नमक को कर देंगे थोड़ा सा हाई मीडियम हाई फलेम पर टमातर को बढ़िया से पकाइंगे दाल फ्राई वहगरा है ऐसी चीज़े हैं जो जन्रली घर में सब को पसंद आती हैं बहार हम जाते हैं जब भी खाना खाने डावा हो या रेस्टरेंट हो हमेशा दाल फ्राई जरूर ओडर करते हैं डाल एक ऐसी चीज़े न इस तरह की दाल हो तो मन नहीं भरता है कभी भी आप हफ्ते में तीन-चार दनिया पाउडर एक छोटी चमच जीरा पाउडर अच्छी से मसालो को भी मिक्स करेंगे थोड़ा से डाल रही हो पानी इससे मसाले जले नहीं बढ़िया से टॉमाटर और मसाले हैं वो मिक्स पूरा पाईल छोड़ दे बढ़िया सब चीजों ने की चोड़ दिया है इसे स कोकिंग प्रोसेस दाल का वो चलता रहे एक तुम थंडा डालेंगे तो स्वात खराब हो जाएगा दाल का तो बस थोड़ा सा गरम पानी डाल कर आप अपने अनुसार कितनी गाड़ी रखनी है कितनी पतली रखनी है दाल की कंसिस्टेंसी को एड़ेस्ट कर सकते हैं अच्छे गी के गरम होते ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा सिफ थोड़ा सा के ऊपर उपर से रावनक बढ़िया लगे साथी में डालेंगे एक चम्मच चॉप्ड लैसुन बहुत अच्छा लगता है दाल में उपर से अच्छे से घी के साथ लैसुन को भी थोड़ा सा भूल ल लगाएंगे, जबरदस फ्लेवर आ जाएगा, गैस को बंद कर देंगे, फटाफट से डालेंगे एक छोटी चमच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, अच्छी कलर के लिए, लीजे हमारा जबरदस वला तड़का है तयार, फटाफट से डाल के उपर इस तड़के को लगाएं धाबे से भी बढ़िया, डाल फ्राइब तड़का है, घर में ही तैयार, इतनी बढ़िया खुश्बू आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती, 100% आप जरूर ट्राइ कीजेगा, मेरी गारेंटी है कि आप इस डाल को तीन से चार बार तो पक्का बनाएंगे अफते में, डाल की कंजिस्टेंसी, कलर, टेक्स्चर, आप सब देख सकते हैं, परफेक्ट, दाना भी दिख रहा है डाल का, डाल पूरी बढ़िया पकी भी है, बाइंडिंग भी है, ऐसा नहीं है कि पानी अलग हो रहा हो और डाल अलग, तो ये लिजे बिलकुल तैयार है, हमारी रेस सर्व किया है, गरम गरम चावल के साथ, आप भी जरूर बनाएं और मुझे जरूर बताएं कि कैसी लगी आपको आज की ये सीक्रेट वाली इस्पैशल डाल फ्राई तड़का की रेसिपी, सच मानिये ये आपको बहुत पसंद आएगी, आप एक बर मेरी टिप से बना कर द प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक, शेर और आपके अपने चैनल कुक विद पारूल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले, थैंक यू फॉर वाचिंग कुक विद पारूल, जैहिद, जैभारत